अगर आप एक इंग्लिश लर्नर हैं या फिर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या आप कोई स्कूल स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस video में मैंने 30 से ज़्यादा अराउंड 34 टू 35 वर्ड्स कवर किए हैं, उनकी हिंदी मीनिंग और उनके मल्टीपल synonyms और antonyms. जी हाँ, synonyms यानी paryayavachi shabd, एक ही मीनिंग के कितने सारे इंग्लिश वर्ड्स हो सकते हैं वो हम देखेंगे, और उन्हीं वर्ड्स के एंटोनिम यानी उन वर्ड्स के opposite words कितने हो सकते हैं। जैसे एक वर्ड है अगर लेजी, लेजी यानी आलसी, सो आलसी को हम कितने तरीके से बोल सकते हैं, आलसी के लिए कितने सारे इंग्लिश वर्ड्स हैं वो हम देखेंगे। और आलसी का ऑपोजिट वर्ड यानी जैसे फुर्तीला है तो उसे हम इंग्लिश में कैसे कहेंगे, उसके भी मल्टीपल वर्ड्स। सो वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है आपके लिए, और तो और आपकी vocabulary में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगा, आपको बहुत सारे नए नए वर्ड्स देखने को मिलेंगे इस वीडियो से। सो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ओके, सो आज का हमारा सबसे पहला वर्ड है handy, H A N D Y, handy, जिसका मतलब है कुशल। कुशल यानी जिसको सब कुछ बनता हो, एक्सपर्ट हो या फिर स्किल्ड हो कुछ चीज़ों में, उसे हम हैंडी कहते हैं। Synonyms देखते हैं इसके, एक्सपर्ट, स्किलफुल, अड्रॉइट, प्रोफिशिएंट और डेक्स्ट्रस, ये सारे इसके synonyms हैं, सबकी मीनिंग्स ऑलमोस्ट सेम है। Antonyms देखते हैं इस वर्ड के, अनस्किल्ड, क्लमजी, बंगलिंग, अनहैंडी या फिर ब्लंडरिंग, ये सारे इसके opposite words यानी antonyms हैं। सो आप चाहे तो सिंपली इन्हें नोट कर सकते हैं कोई कॉपी में, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आज का essential, E double S E N T I A L, essential, जिसका मतलब है आवश्यक, आवश्यक यानी जरूरी। Synonyms देखेंगे नेसेसरी, रेक्विसिट, इननेट और वाइटल, ये सारे इसके synonyms हैं जिसकी मीनिंग सेम है। Antonyms देखेंगे सुपरफ्लुअस, नीडलेस, यूजलेस या फिर एक्सेसिव, यानी कोई चीज़ अगर आपके पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में आ गई यानी वो आपके आपके लिए ज़रूरी नहीं है, बिल्कुल यूजलेस आपके पास पड़ी हुई है, सो वो आवश्यक का ऑपोजिट यानी एसेंशियल का एंटोनिम हो गया। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आज का blessing, B L E double S I N G, blessing मेरे ख्याल से आप जानते होंगे, जिसका मतलब है आशीर्वाद या फिर किसी को दुआ देना, हम बोलते हैं ब्लेसिंग्स देना। Synonyms देखेंगे इसके प्रेस, कॉन्सिक्रेशन या फिर गुड विशेस, गुड विशेस यानी किसी के लिए अच्छी विशेस देना, ब्लेसिंग्स देना। इसके antonyms देखते हैं इवल थॉट्स यानी बुरे विचार, कर्स या फिर बैड विशेस, ये सारे इसके ऑपोजिट यानी antonyms हो गए। नेक्स्ट वर्ड है आज का generous, G E N E R O U S, generous, जिसका मतलब है उदार। Synonyms देखेंगे इसके लिबरल, बाउंटीफुल, मैग्नानिमस और म्यूनिफिसेंट। Antonyms देखते हैं इसके मीन, स्टिंगी, पार्सिमोनियस और माइजरली, ये सारे इसके antonyms यानी opposite words है जेनरस के। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आज का diligent, D I L I G E N T, diligent, जिसका मतलब है मेहनती, परिश्रमी। Synonyms देखेंगे अटेंटिव, लेबोरियस, केयरफुल और हार्ड वर्किंग, ये सारे इसके synonyms है जिसकी मीनिंग है मेहनती या फिर परिश्रमी।
Antonyms देखेंगे इसके, आइडल यानी खाली बैठे रहना, स्लैक, स्लॉथफुल, इंडोलेंट और लेजी, ये सारे उसके एंटोनिम है, उसके ऑपोजिट है। मेहनती के ऑपोजिट यानी जैसे आलसी, ढीला ढाला, सुस्त प्राणी जिसको हम बोल सकते हैं, ये सारे उसके antonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड है benefit, B E N E F I T, benefit जिसका मतलब है फायदा, आप जानते होंगे। synonyms देखेंगे इसके, प्रॉफिट, एडवांटेज और गेन। प्रॉफिट यानी फायदा, एडवांटेज यानी भी फायदा और गेन यानी भी फायदा, कुछ पाना। antonyms देखेंगे, लॉस यानी किसी चीज का लॉस होना, डिसएडवांटेज और लेस यानी कम होना। ओके, ये सारे इसके synonyms और antonyms है, ध्यान रखिएगा, नोट करते जाइएगा अगर आप कॉम्पिटेटिव वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो। नेक्स्ट वर्ड आज का gloomy, G L O O M Y, gloomy जिसका मतलब है निराशाजनक। निराशाजनक यानी डिसअपॉइंट करने वाला जिसको हम बोलते हैं। synonyms देखेंगे डार्क, डस्की, डिम, शैडोई और ल्यूरिड। antonyms देखते हैं ब्राइट, जॉली, ब्लिथ, जोकंड और मैरी, ये इसके antonyms है। नेक्स्ट वर्ड है hardy, H A R D Y, hardy जिसका मतलब है साहसी, साहसी यानी हिम्मत वाला जिसको हम बोलते हैं। synonyms है इसके रोबस्ट, हेल्दी, स्ट्रॉन्ग, लस्टी और टफ, ये सारे इसके synonyms हैं। antonyms यानी इसके opposite words देखते हैं, वीक यानी कमजोर, फीबल यानी भी कमजोर, फ्रेल, फ्रेगाइल और डेलिकेट, ये सारे इसके antonyms हैं, यानी साहसी के ऑपोजिट हैं कमजोर या फिर दुबला पतला जिसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का fearful, F E A R F U L, fearful जिसका मतलब है डरावना। synonyms देखेंगे इसके horrible, H O R R I B L E, horrible, awful, dire यानी भयानक, ड्रेडफुल डरावना भयानक, टेरिबल या फिर यानी खूंखार, डरावना या फिर भयानक, सबकी मीनिंग सेम है, ये इसके synonyms हो गए। antonyms देखते हैं हार्टनिंग, हार्टनिंग यानी खुशी, अच्छापन, चीयरिंग, रीअश्योरिंग या फिर इंस्पायरिंग, ये सारे इसके antonyms हो गए। नेक्स्ट वर्ड है democracy, D E M O C R A C Y, democracy जिसका मतलब है जनतंत्र। synonyms देखेंगे इसके पॉपुलर या फिर रिपब्लिक, ये दोनों इसके synonyms हैं। antonyms देखते हैं मोबोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी और ऑटोक्रेसी, डेमोक्रेसी के ये opposite words यानी synonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का correspond, C O R R E S P O N D, correspond जिसका मतलब है अनुरूप होना, सेम होना। synonyms देखेंगे मैच, कोरिलेशन और सिमिलैरिटी, दोनों में जो चीजें सेम हो, मैच करती हो या फिर सिमिलर हो, उसे सिमिलैरिटी कहते हैं। antonyms देखते हैं इस वर्ड के वेरिएंस, जारिंग और डिसोनेंस, ये सारे इसके antonyms यानी opposite words हो गए। नेक्स्ट वर्ड है आज का between, B E T W E E N, between जिसका मतलब है बीच में या फिर के बीच। synonyms देखेंगे एमिड्स्ट, एमिड और बिटविक्स्ट, ये सारे इसके synonyms हैं जिसका मतलब है बीच में या फिर के दौरान।
Antonyms हैं इसके आउटसाइड, बियॉन्ड और फार फ्रॉम। आउटसाइड, बियॉन्ड और फार फ्रॉम, ये सारे उसके बिटवीन के antonyms यानी opposite words हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का abandon, A B A N D O N, abandon, जिसका मतलब है छोड़ देना या फिर त्याग देना। Synonyms देखेंगे surrender, give up, quit, discontinue और forsake. Surrender, give up, quit, discontinue और फॉरसेक, ये सारे इसके synonyms हैं। सबकी मीनिंग है छोड़ देना, त्याग देना या फिर बंद कर देना। Antonyms देखेंगे इसके परस्यू यानी कंटिन्यू रखना, कैरी ऑन, रिमेन और कंटिन्यू। कंटिन्यू तो आप जानते हैं, ये सारे इसके antonyms हो गए। नेक्स्ट वर्ड है combat, C O M B A T, combat, जिसका मतलब है युद्ध। युद्ध यानी लड़ाई, झगड़ा, जंग, विवाद, ये सारे इसके मीनिंग्स हैं। Synonyms देखेंगे conflict, struggle, engagement, brawl, broil और अफ्रे, ये सारे इसके synonyms हो गए। Antonyms यानी इसके opposite words देखते हैं कॉन्कर्ड, अग्रीमेंट, हार्मनी, एमआईटी और पीस यानी शांति। युद्ध का ऑपोजिट है शांति। नेक्स्ट वर्ड है advance, A D V N C E, advance, जिसका मतलब है आगे बढ़ना। Synonyms देखते हैं इसके प्रोसीड, फर्दर या फिर प्रोग्रेस, ये सारा इसके synonyms है, जिसका मतलब है आगे बढ़ना, प्रोग्रेस भी आप जानते होंगे। Antonyms देखेंगे इसके opposite words रिग्रेस, प्रोग्रेस का opposite regress, recede, go backward और बैंड, ये सारे इसके opposite words यानी antonyms हो गए। नेक्स्ट वर्ड है आज का bankrupt, B A N K R U P T, bankrupt काफी कॉमन वर्ड है, जिसका मतलब है दिवालिया यानी बर्बाद हो जाना, खत्म हो जाना जिसको बोलते हैं, जिसके पास कुछ भी पैसा नहीं बचा हो, पूरा कंगाल हो चुका हो, उसे बैंकरप्ट कहते हैं। Synonyms देखेंगे पेनीलेस यानी जिसके पास एक पेनी भी नहीं हो, पेनीलेस बिल्कुल खत्म हो, डेस्टिट्यूट, इंसॉल्वेंट और रुइंड यानी जो बर्बाद हो चुका हो। Antonyms देखेंगे इसके यानी इसके opposite words क्रेडिट वर्थी जिसके पास बहुत सारे पैसे हो, प्रॉस्पेरस और रिच यानी अमीर। नेक्स्ट वर्ड है evident, E V I D E N T, evident जिसका मतलब है प्रत्यक्ष। Synonyms देखेंगे इसके ऑब्वियस, पेटेंट, मैनिफेस्ट और डिस्टिंक्ट, ये सारे इसके synonyms हैं। Antonyms देखेंगे ऑब्स्क्योर, एब्स्ट्रूस, कन्वर्ट, लेटेंट और मास्क्ड, ये सारे इसके opposite words यानी antonyms एविडेंट के। नेक्स्ट वर्ड है abound, A B O U N D, abound जिसका मतलब है भरपूर मात्रा में होना, किसी चीज का कोई अच्छे क्वांटिटी में, सफिशिएंट अमाउंट में होना। Synonyms देखेंगे स्वाम यानी एक अच्छे अमाउंट में होना, टीम, प्लेंटीफुल यानी भी आप जानते होंगे कोई भी चीज का एक सफिशिएंट अमाउंट में, बहुत अच्छी क्वांटिटी में होना, भरपूर आपके पास होना, उसे प्लेंटीफुल कहते हैं। Antonyms देखेंगे इसके opposite words वांट यानी जिस चीज, जो चीज आप चाहते हो, स्कार्स यानी जिस चीज की कमी हो, लैक यानी कमी होना कोई चीज की। ओके, ये सारे इसके antonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का comparison, C O M P A R I S O N, comparison जिसका मतलब है तुलना करना, कोई भी दो चीजों को कंपेयर करना, तुलना करना उनकी। Synonyms हैं इसके इलस्ट्रेशन, सिमिलिट्यूड और simile, S I M I L E, simile, ये सारे इसके synonyms हैं।
opposite words यानी antonyms देखते हैं इसके, जो है डिफरेंस यानी कोई भी दो चीज़ों में डिफरेंस, तुलना और डिफरेंस दोनों बिल्कुल opposite words हो गए। कॉन्ट्रास्ट और कंट्रारिटी, ये सारे इसके antonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का decayed, D E C A Y E D, decayed, जिसका मतलब है सड़ा हुआ या फिर गला हुआ, जो बिल्कुल खराब हो चुका हो, बेकार हो चुका हो। Synonyms है इसके रोटन यानी सड़ा हुआ, गला हुआ, आपने सुना होगा rotten apple, rotten fruits, faded, corrupt और प्यूट्रिफाइड, ये सारे इसके synonyms हैं, जिसका मतलब है सड़ा होना, खराब होना, बेकार सा हो चुका होना। Antonyms हैं इसके यानी opposite words. सड़े हुए का सबसे पहला ऑपोजिट आएगा फ्रेश, हेल्दी और अनअम्पेयर्ड, ये सारे इसके antonyms हो गए। ओके, नेक्स्ट वर्ड है आज का abnormal, A B N O R M A L, abnormal, जिसका मतलब है असामान्य, जो चीज़ सामान्य नहीं हो, नॉर्मल नहीं हो, उसे हम अबनॉर्मल कहते हैं। Synonyms देखेंगे इसके irregular, unnatural, anomalous, peculiar, unusual और एसेंट्रिक, ये सारे इसके synonyms हो गए। Antonyms यानी इसके opposite words देखते हैं। रेगुलर, इरेगुलर का ऑपोजिट वर्ड हो गया यहाँ पर रेगुलर। एबनॉर्मल का सीधा सा एंटोनिम है यहाँ पर नॉर्मल, नॉर्मल, अबनॉर्मल। नेचुरल यानी जो अभी था अननेचुरल, उसका ऑपोजिट हो गया नेचुरल। ऑर्डिनरी यानी जो साधारण हो, सामान्य हो, और यूजुअल जिसकी मीनिंग भी सेम है, साधारण या फिर सामान्य। सो, ये सारे इसके antonyms थे। नेक्स्ट वर्ड है आज का consequence, C O N S C Q U E N C E, consequence, जिसका मतलब है परिणाम। परिणाम यानी जो आपका रिजल्ट आया हो या फिर आउटकम जिसे हम कहते हैं। Synonyms देखेंगे इसके, रिजल्ट जो भी मैंने बताया, आउटकम भी है, ये दोनों इसके synonyms है, और इशू, ये सारे इसके synonyms हो गए। Antonyms देखते हैं, रीजन, सोर्स, कॉज और ओरिजिन। कॉन्सिक्वेंस के opposite words यानी antonyms है रीजन, सोर्स, कॉज और ओरिजिन। नेक्स्ट वर्ड है idle, I D L E, idle यानी बेकार। बेकार यानी कोई ऐसा इंसान जो बिल्कुल खाली बैठा हो, कोई काम नहीं कर रहा हो, निष्क्रिय पड़ा हो, फ्री हो, यूज में नहीं हो, उसे हम आइडल कहते हैं। Synonyms लेजी यानी जो कोई काम नहीं कर रहा हो, आलसी हो, इनएक्टिव जो एक्टिव नहीं हो, इंडोलेंट, इनर्ट और स्लगिश, ये सारे इसके synonyms हो गए। opposite words देखेंगे इसके antonyms जो है एक्टिव, बिजी, इंडस्ट्रियस, डिलीजेंट और एसिजस, ये सारे इसके antonyms हैं। एक्टिव, बिजी, अगर कोई इंसान बिजी है यानी वो बेकार नहीं बैठा है, फालतू नहीं बैठा है, ये इसलिए उसका ऑपोजिट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड है fertile, F E R T I L E, fertile, जिसका मतलब है उपजाऊ। Synonyms देखेंगे इसके प्रोलिफिक, प्रोडक्शन, टीमिंग, फ्रूटफुल और रिच, ये सारे इसके synonyms हो गए यानी paryayavachi shabd हो गए। Antonyms हैं इसके बेयर, इनफर्टाइल, स्टेराइल, एरिड और बैरन, ये सारे इसके antonyms यानी opposite words हैं। नेक्स्ट वर्ड है extreme, E X T R E M E, extreme, जिसका मतलब है चरम। चरम यानी बहुत ज्यादा, जिसको हम बोल सकते हैं कि जैसे किसी को आपने बहुत परेशान किया हो, बिल्कुल एक्सट्रीम, उसके चरम सीमा तक किसी को तंग करना, एक्सट्रीम उसको कहते हैं, चरम सीमा।
Synonyms देखेंगे इसके एक्स्ट्रावेगेंट, इमॉडरेट और एक्सेसिव, ये सारे इसके synonyms हैं। Antonyms देखेंगे मॉडरेट, इमॉडरेट का बिल्कुल ऑपोजिट हो गया, और टेम्परेट। नेक्स्ट है defence, D E F E N S E defence यानी रक्षा करना अपने आप की या किसी की भी रक्षा करना, डिफेंस करना। Synonyms है इसके शेल्टर, स्क्रीन, डिच और अर्थवर्क, ये सारे इसके synonyms हैं। Antonyms देखते हैं डिफेंस के, अटैक, डिफेंस एक यानी अपने आप को बचाना और अटैक करना यानी हमला करना, अग्रेशन और ट्रांसग्रेशन, ये सारे वर्ड्स जो हैं ये इसके antonyms हैं। नेक्स्ट है feast, F E A S T, feast यानी दावत, आप जानते होंगे। Synonyms है इसका पिकनिक, आप जानते हैं ये भी पिकनिक, रिपास्ट, बैंक्वेट और फेस्टिवल। ओके, antonyms देखते हैं इसके फेमिन, स्टार्वेशन, एपेटाइट और फास्ट। फास्ट ये तेज वाला फास्ट नहीं जो हम उपवास रखते हैं वो है फास्ट। एपेटाइट यानी भूख जिसको बोलते हैं, स्टार्वेशन यानी भूख से तड़पना जिसको बोलते हैं। ये सारी चीजें इसके opposite words हैं, antonyms हैं फीस्ट के। दावत का ऑपोजिट भूखा रहना या फिर फास्ट उपवास रखना। नेक्स्ट वर्ड है आज का ghastly, G H A S T L Y, ghastly जिसका मतलब है भयंकर। भयंकर आप जानते होंगे। Synonyms है इसके wan, W N wan, pallid, P A double L I D pallid, frightful और फियरफुल। फियरफुल का मतलब अभी हमने देखा था भयंकर। Antonyms है इसके comely, C O M E L Y comely, ruddy, R U double D Y ruddy, robust और लस्टी, ये सारे इसके antonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड है आज का intolerable, I N T O L E R A B L E, intolerable जिसका मतलब है असहनीय, जो चीज सही ना जा सके, बिल्कुल असहनीय हो, टॉलरेट नहीं किया जा सके जिसको, उसे हम इंटॉलरेबल कहते हैं। Synonyms देखेंगे इसके इनसफरेबल जिसे आप सफर नहीं कर सके, इनसफरेबल, अनएंड्यूरेबल और अनबियरेबल जिसको आप बेयर नहीं कर सके, बियर करना यानी बर्दाश्त करना, जिस चीज को आप बर्दाश्त नहीं कर सके, सह नहीं सके, वो है इंटॉलरेबल। ओके, antonyms देखेंगे इसके opposite words जो हैं वो है सफरेबल जिसको आप सफर कर सकते हैं, झेल सकते हैं, इनक्योरेबल और बियरेबल जिसको आप बियर कर सकते हैं, और टॉलरेबल इसका सिंपल सा एंटोनिम है टॉलरेबल। इंटॉलरेबल का ऑपोजिट है टॉलरेबल जिसे आप सह सकते हैं, झेल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड आज का illegal, I double L E G A L, illegal जिसका मतलब है अवैध यानी जो लीगल नहीं हो। Synonyms है इसके अनलॉफुल, इलिसिट, अनऑथराइज्ड यानी जो ऑथराइज नहीं हो, और अनलाइसेंस्ड जिस चीज का आपके पास लाइसेंस नहीं है करने का, आपको अथॉरिटी नहीं है, आप वो कर रहे हैं यानी वो इलीगल है। Antonyms देखेंगे इसके लॉफुल, लीगल, वैलिड, ऑथराइज्ड और लाइसेंस्ड। नेक्स्ट वर्ड है humble, H U M B L E, humble जिसका मतलब है विनम्र। Synonyms देखेंगे इसके meek, lowly, L O W L Y, lowly यानी विनम्र, सबमिसिव, मॉडेस्ट और अनअज्यूमिंग, ये सारे इसके synonyms हैं। Antonyms देखते हैं vain, V A I N vain, proud, P R O U D proud, forward, brazen और इमोडेस्ट, ये सारे इसके antonyms हो गए। नेक्स्ट वर्ड है आज का फो, एफ ओ ई, फो जिसका मतलब है शत्रु यानी दुश्मन जिसे हम बोलते हैं। Synonyms है इसके एंटागनिस्ट, राइवल, असेलेंट और ओपोनेंट।
Antonyms देखेंगे अलाय, कॉमरेड, कलीग और एसोसिएट। नेक्स्ट वर्ड है grand, G R A N D, grand, जिसका मतलब है बहुत बड़ा, बहुत विशाल। Synonyms हैं इसके ऑगस्ट, मैजेस्टिक, एक्साल्टेड, लॉफ्टी और सुपर्ब, जिसको हम बोलते हैं ग्रैंड, बहुत बड़ा, बहुत अच्छा। Antonyms हैं इसके इंफीरियर, पुअर, डिंजी, लोली और मीडियोकर। सो चलिए लास्ट वर्ड देखते हैं आज का, जो है hasten, H A S T E N, hasten, जिसका मतलब है जल्दी करना। Synonyms देखेंगे इसके expedite, E X P E D I T, expedite, accelerate, hurry, quicken और स्पीड अप। इन सारे वर्ड्स की मीनिंग है जल्दी करना, तेजी से करना या फिर फुर्ती से करना। Antonyms देखेंगे इसके opposite words retard, slacken, hinder, check और डिले, ये सारे इसके antonyms हैं।
सो, ये वीडियो यहीं तक था। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर मुझे आप पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर।